सभी को गुड इवनिंग। प्यारे विद्यार्थियों, आज यहाँ पर स्पेशल आपके लिए बहुत शानदार क्वेश्चन मैं यहाँ पर लेके आया हूँ, जो परीक्षाओं में हूबहू पूछे जा रहे हैं और पूछे जाने की बहुत बहुत प्रबल संभावनाएँ हैं। तो चलिए देखते हैं अपन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इनको अच्छे तरीके से समझें और समझ के साथ आप इनको याद करें ताकि परीक्षा में प्रश्न घूम के भी आए तो भी अपन उसका सही जवाब दें। तो चलिए अपन शुरू करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन, लंबाई की न्यूनतम इकाई है, जो लेंथ होती है उसकी मिनिमम यूनिट यानी कि कौन सी होती है। देखो लंबाई की न्यूनतम इकाई प्यारे विद्यार्थियों वैसे एंटो होती है, एंटो। लेकिन यहाँ पर मैं बात करूं लंबाई की न्यूनतम इकाई, यहाँ पर देखो स्पष्ट लिखा है विकल्प के अनुसार, तो यहाँ पर लंबाई की न्यूनतम इकाई है विकल्प के अनुसार फर्मी मीटर। देखो एक बार मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। माइक्रोन में तो होता है दस की पावर माइनस छः मीटर और नैनो में होता है दस की पावर माइनस नौ मीटर, समझ जाएं आप, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं। एंगस्ट्रोम होता है दस की पावर माइनस दस मीटर और फर्मी में होता है अपने पास में प्यारे विद्यार्थियों, फर्मी के अंदर दस की पावर माइनस पंद्रह मीटर। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर है फर्मी मीटर, यानी कि दस की पावर माइनस पंद्रह मीटर। आपको पता है नेगेटिव के अंदर ज़्यादा घात वाली जो संख्या होती है वो न्यूनतम होती है, तो राइट आंसर हो गया फोर्थ। अगला क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी दबाव की इकाई क्या है। जो इकोलॉजी प्रेशर है उसकी इकाई क्या है। इकोलॉजी प्रेशर या वायुमंडलीय दाब अपन इसको बोलें तो वायुमंडलीय दबाव, वायुमंडलीय दाब या पारिस्थितिक दबाव की इकाई होती है प्यारे विद्यार्थियों बार। यानी कि पारिस्थितिकी जो प्रेशर होता है इकोलॉजी से संबंधित पारितंत्र पारिस्थितिकी, उसको अपन मापते हैं बार में। किसमें मापते हैं? बार में। यहाँ पर वो शराब वाला बार नहीं है, ये बार एक मेजरमेंट है, पारिस्थितिक दबाव की इकाई है। नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें चार पांच क्वेश्चन आपके क्लियर होंगे। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? ध्यान रखें नहीं पूछा है। ये जो चार विकल्प हैं, इन चार विकल्पों में कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? तो देखें अपन देखते हैं सबसे फर्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर कह रहा है डेसिबल ध्वनि की प्रबलता की इकाई है। यह सत्य बात है, डेसिबल ध्वनि की प्रबलता की इकाई है, ये ध्वनि की प्रबलता को मापता है डेसिबल। अश्वशक्ति शक्ति की इकाई है, सही है, पावर की यूनिट है, अश्वशक्ति में भी मापा जाता है, ठीक है ये बात भी। लेकिन ये पूछा है नहीं, तो यहाँ पर जहां पे मैं जिस विकल्प में क्रॉस लगाऊंगा वही उसका उत्तर होगा।
समुद्री मील नौ संचालन में दूरी की इकाई, सही बात है, जो नाव होती हैं उन नावों के संचालन के अंदर उसकी डिस्टेंस को अपन समुद्री मील के अंदर मापते हैं कि भाई जैसे मान लो 10 किलोमीटर अपन सड़क मार्ग पे जा रहे हैं, उसी प्रकार से समुद्र के अंदर यदि अपन 10 किलोमीटर दूरी तय करेंगे तो उसको समुद्री मील इकाई में मापेंगे। अगला क्वेश्चन है, सॉरी अगला विकल्प है सेल्सियस उष्मा का मात्रक या इकाई। तो प्यारे विद्यार्थियों, सेल्सियस उष्मा का मात्रक या इकाई नहीं होता है, ये ताप का मात्रक होता है, यानी कि टेम्परेचर का मेजरमेंट है सेल्सियस या सेंटीग्रेडेड। उष्मा की इकाई तो जूल में मापी जाती है या कैलोरी में मापी जाती है। तो यहाँ पर ये जो फोर्थ विकल्प है ये सही सुमेलित नहीं है, तो इसका राइट आंसर है फोर। आप अच्छे से समझ गए होंगे, चारों विकल्प है उनको मैंने ठीक से आपको बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, डॉब्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है। डॉब्सन वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है, ये यूपीएससी की परीक्षा में भी पूछा हुआ क्वेश्चन है। यानी कि डॉब्सन यूनिट में किसको मापते हैं? पृथ्वी की मोटाई नहीं भाई, हीरे की मोटाई नहीं, शोर प्रदूषण को नहीं, ओजोन परत की मोटाई। ओजोन परत क्षयित हो रही है क्लोरोफ्लोरोकार्बन की अधिकता से और अन्य प्रदूषक तत्वों की अधिकता से। ये समताप मंडल में पाई जाती है और अंटार्कटिका महाद्वीप के ऊपर इसमें 1986 के अंदर छिद्र पाया गया। तो इसकी जो मोटाई है उसको किसमें मापा गया था? डॉब्सन में। किसमें मापा गया था? डॉब्सन में। याद रखना, ओजोन परत की मोटाई को मापने की इकाई है डॉब्सन। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन अपने पास में फाइव। अच्छा क्वेश्चन है, एनीमोमीटर निम्नलिखित में से किसका मापन किया जाता है? यानी कि जो एनीमोमीटर होता है इसके द्वारा किसका मापन किया जाता है? तो याद रखना, पानी के बहाव की गति नहीं, पानी की गहराई की गति नहीं, प्रकाश की तीव्रता की गति नहीं, पवन वेग की गति। जैसे मौसम वेदर जो डिपार्टमेंट होता है वो बताता है कि आज की हवा का वेग 15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार है, यानी कि इसका मतलब धीमा है। कई बार बताता है कि आज 115 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पवन का वेग है। तो ये पवन का वेग किसके द्वारा मापा जाता है? एनीमोमीटर होता है, उस एनीमोमीटर के द्वारा जो विंड होती है अपने पास में, वायु होती है, हवा होती है, एयर बोलो जो भी है, तो एयर जो मोशन है उसका मापन एनीमोमीटर उपकरण के द्वारा मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन अपने पास में, निम्नलिखित उपकरणों में से किस उपकरण का उपयोग अत्यधिक उच्च ताप को मापने में किया जाता है? यानी कि यहाँ पर जो चार अपने पास में डिवाइस है, उपकरण है, इनमें सबसे ज्यादा हाई टेम्परेचर कौन सा उपकरण माप सकता है? तो फोटोमीटर, फैनोमीटर, पैक्नोमीटर ये सब नहीं है। यहाँ पर अपने पास में पायरोमीटर, जैसे अपने पास सनलाइट यानी कि सूर्य का ताप है, वो भी इस पायरोमीटर के अंतर्गत ही मापने की नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? यानी कि जो अपने पास में चार विकल्प हैं उनमें से कौन सी बात ठीक नहीं है, यानी कि कौन सी बात गलत है, असत्य है या सुमेलित नहीं है। तो देखो एनीमोमीटर, अभी मैंने आपको बताया था कि एनीमोमीटर वायु की चाल यानी कि जो एयर मोशन है या पवन का वेग है, पवन वेलोसिटी, तो एनीमोमीटर वायु की चाल मापने में ये बात सही है। एमीटर क्या विद्युत धारा को मापता है कि किसी वायर के अंदर कितनी इलेक्ट्रिक करंट प्रवाहित हो रही है, तो वो एमीटर के द्वारा। पायरोमीटर हाई टेम्परेचर को मापता है और यहाँ पर है सभी सुमेलित है, तो इसका राइट आंसर है फोर, यानी कि यहाँ पर सभी सुमेलित हैं। यह पूछा सुमेलित नहीं है, सुमेलित इनमें से कौन सा नहीं है, ये तो सारे ही सुमेलित हैं। और चौथा विकल्प अपन को दे रखा है कि सभी सुमेलित हैं, तो इसका राइट आंसर फोर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन, महासागरों में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति को जानने के लिए, ये देखो महासागर है, जैसे मान लो कि हिंद महासागर है और इस हिंद महासागर का ये अपने पास में ऊपरी सतह है। इस हिंद महासागर में यहाँ पर कोई वस्तु डूब गई, यानी कि जहाज डूब गया एक, तो महासागर में डूबी वस्तु की स्थिति जानने के लिए कौन सी रे छोड़ेंगे? सोनार, अपने पास में सोनार रे। और ये जो सोनार रे होती है ये पराश्रव्य अल्ट्रा वायोलेट जो वेव्स होती है उन पर आधारित होती है, और ये यहाँ पर आएंगी और यहाँ से टकरा करके वापस प्रतिध्वनि के रूप में जाएंगी और इस डिस्टेंस को बता देंगे कि इतनी गहराई के नीचे कोई वस्तु है। तो इसका राइट आंसर है सोनार। महासागर में डूबी वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? सोनार जो ये अपने पास में वेव्स हैं उनके द्वारा, यानी कि सोनार उपकरण का इसके अंदर उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है अपने पास में, क्यूसेक में क्या मापा जाता है? क्यूसेक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जल की शुद्धता इसमें नहीं, जल की गहराई नहीं, जल की मात्रा नहीं, जल का बहाव, यानी कि पर सेकंड जो वाटर है ये कितने गति से बह रहा है, ये प्रति सेकंड, पर सेकंड के रूप में। तो क्यूसेक के अंदर जल के बहाव को अपन ज्ञात करते हैं कि एक सेकंड में किस वेग से ये बह रहा है। तो क्यूसेक में क्या मापा जाता है? जल का बहाव या जल का बहना या प्रवाह मापा जाता है। और नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है और इसका जवाब सभी को आता ही होगा। डेंसिटी ऑफ मिल्क यानी कि दूध के घनत्व को किसके द्वारा मापा जाता है? तो ये तो सभी को पता होगा, लैक्टोमीटर के द्वारा दूध के घनत्व को मापा जाता है। इसका राइट आंसर हो गया फर्स्ट। प्यारे विद्यार्थियों, खूब पढ़े अच्छे तरीके से, आपके लिए इसी प्रकार के लेटेस्ट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं डेली आपके लिए लेते लेकर के आता रहूँगा। आप यदि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और वहाँ पर ऑल पर्सनल इस प्रकार से लिखे आएँगे तो ऑल क्लिक कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिले और आप सबसे पहले उस वीडियो को देख पाएँ। धन्यवाद प्यारे विद्यार्थियों, तब तक के लिए जय हिंद। तब तक अपन अगले वीडियो में मिलते हैं, जब तक के लिए जय हिंद। धन्यवाद, थैंक्स।